आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hi friends, आज हमें करना है profit and loss based problem. तो देखो क्वेश्चन है, pure milk cost rupees sixteen per litre, पूरे मिल्क का कॉस्ट है सोलह रुपये। After adding water the milkman sells the mixture rupees fifteen per litre, लेकिन जब मिल्कमैन उसमें पानी ऐड कर देता है तो वो बेचता है पंद्रह रुपये per litre and thereby making a profit of twenty five percent, और उसका प्रॉफिट होता है पच्चीस परसेंट का। In what respective ratio does he mix milk with water, हमें चाहिए रेशियो। इसमें हम सिंपली यूज़ करेंगे मिक्सचर एलिगेशन। तो देखो हमारे पास क्या दिया हुआ है कि जो मिल्कमैन है उसका सेलिंग प्राइस है पंद्रह रुपये, ठीक है, लेकिन अब हमें चाहिए कि कॉस्ट प्राइस कितना रहा होगा जब वो उसमें ऐड कर दिया होगा। ये जो हमें अभी पता है कि सोलह रुपये पर लीटर है, ये प्योर मिल्क का है। हमें चाहिए मिल्क प्लस वाटर का कॉस्ट प्राइस कितना रहा होगा। तो कॉस्ट प्राइस कैसे निकलेगा, मान लेते हैं कि कॉस्ट प्राइस है वाई, ठीक है, और सेलिंग प्राइस हमें दे रखा है। प्रॉफिट कितने का हुआ है उसका, पच्चीस परसेंट का हुआ है। तो सीपी पे ही निकालते हैं हमेशा, अगर उसको प्रॉफिट हुआ है तो देखो वाई तो हुआ ही हुआ है उसको, प्लस पच्चीस परसेंट ऑफ वाई हुआ है, ठीक है। जब ये कॉस्ट प्राइस प्लस इसका प्रॉफिट परसेंटेज ऐड कर दोगे तो अब जा करके तुम्हें एसपी मिलेगा, ठीक है। तो ये एलसीएम हो गया सौ, सौ वाई प्लस पच्चीस Y is equal to S P कितना है, पंद्रह रुपये है, ठीक है। तो एक सौ पच्चीस वाई अपॉन सौ is equal to पंद्रह, तो हमें वाई मिल जाएगा। वाई कितना होगा, fifteen into hundred upon one twenty five, five three ज़ा फाइव ट्वेंटी फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा, तो हमारा वाई कितना आ रहा है, बारह रुपये आ रहा है। मतलब हमारा कॉस्ट प्राइस इतना रुपए आ रहा है और इसमें क्या है, वाटर प्लस मिल्क है इसमें, ठीक है। और ये जो इसको ये पंद्रह रुपए का भी जो मिला है ना, वो वाटर प्लस मिल्क का मिला है। अब हमें मिक्सचर एलिगेशन करना है। मिक्सचर एलिगेशन क्या होता है, देखो हायर वैल्यू, इधर लोअर वैल्यू, इधर पे एवरेज वैल्यू, और जो नीचे रिजल्ट आता है उससे हमें पता चल जाता है। तो ये हो जाता है average value minus lower value इधर पे, और राइट साइड होता है higher value minus average value, ठीक है। तो देखो एक बार क्वेश्चन पढ़ते हैं कि उसका जो प्योर मिल्क है वो सोलह रुपये पर लीटर का है, ठीक है, और उसमें उसने पानी ऐड किया है तब जा कर के उसका पंद्रह रुपये पर लीटर जा रहा है और उसका प्रॉफिट है पच्चीस परसेंट का। In what respective ratio does he mix milk with water, तो हमें उसका रेशियो पता करना है कि मिल्क में वो कितना पानी ऐड कर रहा है। एक तरफ लिख लो मिल्क, एक तरफ लिख लो वाटर। तो देखो मिल्क की उसकी कॉस्टिंग पहले कितने रुपए पड़ रही थी, सोलह रुपये पड़ रही थी, तो ये हायर वैल्यू है। तो उसमें जो वाटर था वो ज़ीरो था, ठीक है।
उसी तरह हमने क्या निकाला है यहाँ पर, में कॉस्ट प्राइस निकाला है बारह रुपये कि इतने रुपए क्या हो गया, ऐड करने पर हो गया वाटर प्लस मिल्क, तो ये हो जाएगा बारह। अब हमें क्या करना है, इन दोनों की वैल्यू निकालनी है। तो देखो ट्वेल्व माइनस ज़ीरो ट्वेल्व हो जाएगा, सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। हमें मिल्क इज टू वाटर का रेशियो कितना मिल रहा है, twelve is to four. One इधर आ जाएगा, इधर थ्री आ जाएगा। थ्री इज टू वन के रेशियो में उसने मिक्स किया है, तब जा करके उसका इतने का फ़ायदा हो रहा है पच्चीस परसेंट का। ऑप्शन से मैच करोगे तो ऑप्शन नंबर वन है हमारा करेक्ट आंसर। आई होप ये क्वेश्चन आपको क्लियर था। Thank you so much.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।